हेलो एवरिवन स्वागत है आप सभी का इस वीडियो लेक्चर में हम क्लास 7 के मैथेमेटिक्स के चैप्टर नमबर 1 इंटीजर्स की आज exercise 1.1 को solve करेंगे इंटीजर्स के पिछले वीडियो लेक्चर में मैंने आपको identifications of इंटीजर्स के बारे में समझाया था कि क्या होते हैं इंटीजर्स और किस तरह से हम इंटीजर्स को rational number या whole number के साथ जोड़के उनको एक number line पे represent कर सकते हैं उसके बाद मैंने आपको negative इंटीजर्स भी बताया थे, zero का concept भी बताया था और कुछ आपको questions भी solve करने के लिए दिये थे तो आज हम देखेंगे exercise 1.1 के बारे में वैसे तो इस exercise में 10 से 11 questions है लेकिन अभी इस video lecture के लिए हाल फिलाल और आज के लिए homework के लिए आपको ये 7 questions exercise के मुझे solve करके दिखाने हैं कल तक तो आईए देखते हैं हमारी सुरुवात करते है exercise की लेकिन इस सुरुवात exercise को सुरू करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पर समझा देता हूँ कि integers के जो basic functions होते हैं जैसे कि basic operations जो होते है additions है, subtractions है, addition है, subtraction है, multiplication है, multiplication या division वो कैसे किया जाता है तो यहाँ पर addition और subtraction की बात करेंगे कि integers का additions और subtraction कैसे किया जाता है, जैसे कि कोई भी मैं integer लेता हूँ कि normal सा एक मैंने integer लिया 7 और फिर मैंने लिया और मुझे plus करना है दूसरा integers माइनस का 11 क्या plus करना है, एक तो मैंने integer लिया 7 और मुझे plus करना है माइनस का 11 integers, तो देखो यह किस तरह स तो देखो यह जब bracket खुलता है तो बार देखो plus का sign है और हमें पता है कि integers के अंदर plus minus क्या होता है? minus plus minus क्या होता है? minus तो यहाँ पर क्या आजाएगा? आपका 7 plus minus minus और यह क्या हो जाएगा 11 अब बताओ मुझे 7 minus 11 किस्ता होगा देखो यहाँ पर भी integers का ही एक subtraction का rule लग रहा है कि plus minus 7 plus का है और minus का 11 है plus minus क्या होता है? plus minus होता तो minus है लेकिन sign किसका आता है? greater than का तो देखो 11 minus 7 अगर मैं करूँगा तो कितना जाएगा हो? 4 और sign किसका हैगा? 11 के आगे minus का है और 7 के आगे plus का बड़ा कौन है 11? तो sign किसका लग जाएगा हमारा? minus का तो आप का answer क्या है? minus का 4 इस तरह के इस तरह से integers का plus minus होता है और भी मैं आपको बताओ कि एगर एक example ले लो minus का 4 और minus का 6 अब बताओ मुझे क्या होगा इसका answer देखो दोनों चीज़े minus में हो तो minus और minus क्या होता है? होता plus है लेकिन sign negative का sign minus का जैसे कि देखो दोनों minus है 6 प्लस 4 10 लेकिन sign किसका हैगा आपका minus का यह आप ऐसे भी याद रख सकते हो sign को लगाने का जो concept है इसको आप ऐसे भी याद रख सकते हो कि जो बड़ा number है गर जो बड़े नगर क्या आगे जो sign होगा हम तो भाईया वही लगाएंगे तो देखो यहाँ पर भी बड़ा number कौन है 6 है 6 क्या आगे minus है तो obviously क्या हैगा हमारा minus ही आएगा तो इस तरह से हम चीजे करते हैं यानि कि plus minus क्या होता है plus minus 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 plus क्या होता है minus और अगर मैं आपको बोलू minus minus क्या बोलू minus minus और दोनों चीजे जब minus में हो तो होता तो plus है लेकिन sign किसका हैगा आपका minus का हैगा ठीक है तो इस तरह से जो basic operations है वो थोड़ा सा आप ध्यान में रखना अभी इसे चीजों को थोड़ा आप ध्यान में रखोगे न तो आगे के लिए जैसे जैसे आपका education system बढ़ेगा आगे की जो maths बढ़ेगी आपको वो थोड़ा क्या हो जाएगा आपका easy हो जाएगा आईए देखते है question number first की हम शुरुआत करते हैं बढ़ाई अच्छा question दे रखा है यहाँ पर एक number line दे रखी है और उस number line के उपर अलग-अलग भारत के शहरों के चुनिंदा शहरों का तापमान वापे दर्शाया गया तापमान in the sense temperature तापमान से क्या मतलब है temperature अब देखो temperature जब मापा जाता है तो temperature को मापने की जब कोई भी चीज जब मापी जाती है तो उसकी कुछ न कुछ यूनिट होती है mathematics में या साइन्स के अंदर कोई भी चीज मापने simple सा उधारन दूमें आपको कि मुझे अपनी age या whatever मैं क्या बोल सकता हूँ मुझे अपनी weight मापना है मुझे अपना क्या मापना है weight मापना है कि मेरा वजन कितना है तो देखो मेरा वजन माण लो कि 50 हो तो 50 क्या? 50 rupees? 50 क्या? 50 feet? 50 क्या? तो कुछ तो होना चाहिना आगे जिससे मुझे पता चले कि ये मेरा वजन था तो 50 हम लोग क्या बोलते है किलोग्राम, बिल्कुल तो वजन को जो मापने की वेट को जो मापने की यूनिट जैसे होती है वो क्या कहलाती है आपकी किलोग्राम जैसे कि मुझे डिस्टेंस मापना है कि मान लोग कि मेरा घर आपसे दूर है 2 अब 2 क्या या तो 2 किलो मिटर हो सकता है 2 मीटर हो सकता है ऐसे अलग-अलग factors की science के अंदर unit होती है तो जब temperature को मापा जाता है तो उसकी unit क्या होती है एक तो यह जो यहाँ पर दे रखी है Celsius वो होती है Celsius उसके बाद एक Fahrenheit होती है जो आपको higher classes में बताया जाएगा उसके बाद आपके होती है Kelvin जिसको K से लिनोड किया जाता है यह सारी चीजे आपको higher classes में बताया जाएगी लेकिन यहाँ पर जो भी आपका temperature दे रखा है वो आपका किसमें दे रखा है Celsius में जैसे कि देखो एक मैं number line के उपर देखूं कि देखो मुझे शिमला दिख रहा है बड़ी ही अच्छी जगा है शिमला शायद आप लोग गयवे होगे और नहीं गयवे हो तो जाना आप बहुत ही खूबसूरत जगा है जाने लायक तो देखो number line के उपर शिमला का मुझे टेंपरेचर दिखा रखा है कि देखो पता चल रहाएगा यहाँ पर यह 5 लिखो हुआ है और यह यह arrow जाके यहाँ पर शिमला इट मींस शिमला का टेंपरेचर आपका कितना हुआ 5 डिग्री celsius यह बड़ा easy था मेरे लिए क्योंकि यह बहुत सामने ही पड़ा था लेकिन आपको बाकी सभी शहरों का देखो यहाँ पर आपको बोल रहा है observe this number line and write the temperature of the places markdown it इस number line को observe करो देखो अच्छे से और आप इन शहरों के temperature लिखो जैसे कि देखो bangalore की अगर मैं बात करूँ तो देखो bangalore का temperature किता हो जाएगा अब देखो यह 0 से सब इस side में चल रहा देखो यह आपका 0 और मैं आपको पिछले lecture में समझाया था कि 0 के जब हम right hand side में जाते है 0 के जब हम right hand side में जाते है तो हमें सारी चीज़े किसमें मिलती है positive और अगर हम 0 के left hand side में जाते है तो हमें चीज़े किसमें मिलती है negative में तो यहाँ पे देखो अगर मैं positive में जाओ तो bangalore का temperature को यहाँ पे 20 दे रखा है उसके बाद यह वाला कितना हो जाएगा 21 और यह जो bangalore वाला dot है वो कितना हो जाएगा 22 degree celsius यानि bangalore का temperature कितना हुआ आपका 22 degree celsius 22 degree celsius इसी तरह से आपको भी सहरे शेहर होगा यह लाहुलस्पिती लाहुलस्पिती एक हिमाचल परदेश का एक district है बहुत ही सुन्दर जगा है यह भी इसका temperature आपको बताना है फिर आपको श्री नगर का temperature बताना है श्रीमला का मैंने आपको बता दिया है फिर आपको ऊटी का बताना है और आपको bangalore का एक column बना लेना इन शेहरों का नाम लिखके उनके आगे उनका temperature लिख देना अब देखो यहाँ पर temperature की बात करों तो देखो श्रीनगर का temperature जो भी जाएगा न वो जो इतना भी आप निकालोगे वो किस में आएगा minus में आएगा अब देखो क्यों minus में आएगा temperature के अंदर ऐसा होता है कि जो जैसे जैसे temperature बढ़ता है वैसे वैसे आपकी गर्मी बढ़ती तो वहाँ पर आपका क्या होता है जीरो डिगरी के अंदर बरफ बढ़ना सुरू हो जाता है और जब देखो अब बरफ से भी आप negative के तारफ जाओगे तो मतलब बहुत ही ठंडा रहेगा आपका तापमान तो देखो कुछ answers आपको बताना है second question आपको 7th का क्या पूछ रहा है what is the temperature difference between the hottest and the coldest long places among the अबो जो उपर का hottest और coldest दे रखा है आपका क्या होगा सबसे coldest और देखो लाहुल स्पीति का temperature कि अगर मैं बात करो ना तो लगबग वो आपका minus का 8 degree होगा और सबसे hottest कौन सा होगा आपका इस तरफ में जब गया था तो मुझे बैंगलोर दिख रहा था सबसे hottest और जिसका temperature किता था 22 degree Celsius अब मुझे इन दोनों मैं difference बताना है क्या बताना है मुझे इन दोनों का difference बताना है कि इन दोनों के difference का मतलब क्या होगा कि दोनों में अंतर जैसे कि अंतर इन दा sense कि मैं आपसे पूछो कि मेरी age में और आपकी age में कितना difference है तो आप जो मेरी age है उसमें से आप अपनी age को क्या कर दोगे minus कर तो आपको बैंगलोर के टेंपरेचर में से लाहूल स्पिती के टेंपरेचर को क्या कर देना है माइनस कर देना है क्या कर देना है माइनस कर देना है तो देखो बढ़ा ही इंट्रेस्टिंग सा यहां पर चीज निकल के सामने आएगी कि देखो बेंगलोर का temperature कितना है 22 degree celsius और हमें करना है minus किसका temperature लाहुलस्पिती का temperature देखो वापिस मैं आपको थोड़ा सा अच्छे से बता देता हूँ देखो बेंगलोर का temperature कितना बता है मैंने अभी आपको 22 degree celsius और मुझे minus करना है क्योंकि difference पूछा गया है और किसका है लाहूस पिती का और लाहूस पिती का temperature कितना है माइनस का 8 degree अब देखो अब integers वाला roll लग रहा है भईया अब यहाँ पर आप सीना लिखो तो भी चलेगा अब देखो integer का rule कैसे लग रहा है तो यहाँ पर यह bracket के कारण माइनस और माइनस क्या हो गया और फिर यह क्या आगया 8 और यहाँ पर यहाँ पर आपका क्या आगया 22 अब देखो 22 प्लस 8 कितना हो गया आपका 30 इसका मतलब बैंगलोर में और लाहूस पिती में कितना difference है आपका 30 का आप देखो बहले गिनने बैठ जाओ आप यहाँ पर देखो चलो गिनने लेते हैं यहाँ पर 30 हमारा देखो difference कि वह एक दूसरे से कितना दूर है तो देखो यहाँ पर यह 22 है फिर देखो यह 21 20 इस थरह से आप से थे इन पॉइंट्स को गिनो गे ना तो जब लाहूस पिती पर आते-आते आं आपको कितना प्रॉंट्स मिल जाएंगे आपके लिए एक pdf भी arrange कर रखा है जैसे यहाँ पे देखो यह चीज़े दिखा रहा है आपको कि किस तरह से इन्होंने ऐसे लिखा है तो देखो इनका भी यह जो second वाला है इसमें कितना answer आया यह आपका 30 answer आ रहा है इसी तरह से आपको बाकी के जो remaining जो दो है c and d what is the temperature difference between ला कह रहा है इस question में बड़ा ही अच्छा question है कि अगर मैं स्रीनगर और Simla के temperature को साथ में कर दूं तो देखो साथ में करना मैं भणा दोनो को कर दोगे तो plus करने के बास आपसे क्या पूछा गया है क्या प्लस करने के बाद शिमला किसे टेंपरेचर से भी ज़्यादा है या कम है तो देखो जब मैं इन दोनों को प्लस करूँगा ना इन दोनों के टेंपरेचर को देखो यहाँ पर मैं बताता हूँ आपको यह रहाँ आपका D वाला, the temperature of Srinagar and Simla minus का 2 और जब आपने इनको plus के लोगे तो आपका कितना answer आएगा 3 degree, अब देखो Simla का temperature है 5 degree और हमारा साथ मैं करने से भी answer आ रहा है 3 degree, तो बताओ ज्यादा कौन है 3 degree है 5 degree हमें पता है plus में को दिकत नहीं है, तो बड़ा कौन है 5 degree, तो Simla तो हम क्या बोलेंगे, कि the temperature of Srinagar and Simla taken together is less than the time, मतलब दोनों के temperature को मैं मिला दूना तो भी वो Simla के temperature से क्या हो रहा है कम हो रहा है, तो और इसी तरह से आपको एक और सवाल D में पूछा है, वो आपको खुछ से read करके उसका जवाब आपको find out करना है, और अगर जैसे ये वाला question आपको खुछ से find out करके मुझे बताना है इसके बारे में, और मुझे आपको अपनी audio clip या कुछ भी लिख के मुझे इसके बारे में बेजना कि आपने ये कैसे सोचा है इसके बारे में, ठीक है, चलिए आगे बढ़ते जब हम रखते हैं, तो जिसका answer सही होते हैं, उसको हम प्लस में नमबर देते हैं, और जिसके answer गलत होते हैं उसको हम negative में answer देखें, तो ऐसा कि ऐसा एक जो quiz competition यहाँ पे school में कहीं पे held हुआ, और यहाँ पे देखो, correct answer और incorrect answer के लिए positive marks किसके लिए गएगे, वहाँ वही system है कि positive marks दिये गए, correct के लिए और incorrect के लिए negative marks, जैसे कि अगर मालो मैंने कोई गलत जवाब दिया, तो मेरे minus 5 हो गए, या minus 10 होए, और ऐसा आप लोगों कि आप लोगों को अगर याद भी हो तो हम royal school में ऐसा चलाते भी थे Saturday, Saturday आपके test होते थे जिनमें आपको negative marking दी जाती थी तो यही सारी चीज़े इसमें बताई गई है देखो किस तरह से question का बोल रहा है in a quiz competition positive marks are given for correct answers and negative marks are given for incorrect if Jack, Jack नाम का कोई प्राणी है जिसने 5 successive round में कितना score किया 25, फिर minus का 25, फिर minus का 10 15 and 10 what was the total at this end पहले उसने 25 score किया फिर minus का 5 score किया फिर उसने minus का 10 score किया फिर उसने plus का 15 और फिर plus का 10 इस तरह से इसका score लिख दोगे आप और इन सब को last में आप क्या कर देना 2 by 2, solve कर देना जैसे कि 25 में से 5 गया कितना बचा 20, 20 minus 10 कितना बचा 10 whatever जो भी आपका या आगे solution होगा उस तरह से वो आपको solution कर देना है यहाप और भी मैंने देखो यह करके दिखाया है solution कि किस तरह से यह किया गया है आपको पूरा as it is यह नकल नहीं मारना है प्लीज ध्यान देना आप लोग नकल नहीं मारना हो आपको फिर देखो आगे थर्ड कोशन वापिस वो ही श्रीनगर वाला जो थर्ड कोशन के लिए आपको फर्स्ट कोशन आप देखना आपको समझ में आ जाएगा उसके बाद देखो फोर्थ कोशन प्लेन इस फ्लाइंग एड़ फिफ्टीन थाउजन एक कोई प्लेन है जो फाइफ थाउजन मीटर अबोद सी लेवल देखो यहां पे एक सी लेवल दे रखा है और उसे पांच हजार मीटर की उचाई में एक प्लेन ओड़ रहा है यह आपका प्लेन अब इस पांच हजार दोड़ पे और एक दूसरे के अपोजिट थे तो बताओ उन दोनों की आपस में दूरी कितनी होगी तो देखो सी लेवल से यह कितना है पाँच हजार पे और सी लेवल से यह कितना है बारा सो पे तो हाप लोग क्या करोगे इन दोनों को सीधा सा add कर दोगे कि मानलो कि मैं आपसे कोई हम तीन जने हैं A, B, C A से B फलाना दूरी पे है और B से C कुछ Y दूरी पे है तो बताओ A से C कितना दूरी हुआ तो हम क्या करते हैंगे फलाना प्लस Y ठीक है इस तरह से हम चीजों को solve कर सकते हैं एक बार देखना फॉर्थ कोशन भी आप आपको समझ में आ जाएगा फिट देखें फिफ्ट कोशन इजी सा कोशन है कुछ नहीं करना है और उसके बाद कुछ अमाउंट उसने वापस क्या कर दिया ? विड्रॉव कर दिया, विड्रॉव का मतलब क्या है उसने निकाल दिया अब आपने 10 रुपे जमा कराय है और 2 रुपे विड्रॉव कर दिया तो बताओ क्या करोगा, तो आप क्या करोगे 6 वाला question 6 वाले question में RITA goes 20 km towards east from point A एक RITA नाम की प्राणी है जो east में कितना गई 20 km point B तक मतलब यहां से यहां तक यह जो चली वो दूरी आपकी कितनी होई यहां से एक सगिंद यहां से A से B तक जब RITA चली तो कितना चली 20 ठीक है यानि यह point जब RITA वापिस आपका इस सरफ जब गई तो आपका कितना आ जाएगा 10 ठीक है इव दिस्टेंस ठीक है तो यहां पर देखो इस तरह से यह आपका solution भी और नीचे आप देख सकते हो देखो यहां पर यह दिखा रहा है आपका 6 वाले में वह मैंने आपको number लाइन पर दिखा दिया था यह 6 ने आप देख ले ले नंसित को elbows कईरवहा को इस तरह से सबको plus करो इस डिरेक्शन में भी प्लस करो इस में भी प्लस करो और डा घ्रस में करना है